हेलो फ्रेंग्स एंड दियर स्टुडेंट्स आज का माँ टॉपिक है फिनेंटरिंग इस वीडियो में हम लोग फिनेंटरिंग का इस्ट्रक्शर इसकी सेंथेसिस रियक्शन और यूजिस को जो इंपॉर्टेंट यूजिस हैं उनको डिटेल में करके देखेंगे तो मैं हू नाप्थलीन देखा उसमें हमने एंटरासीन देखा ठिक उसी तरीके से फिनेंटरिंग जो है वो भी एक पॉली नूकलर हाइड़ोकाबन या पॉली सैकलिक हाइड़ोकाबन के तरीके से हमें प्राप्त होती है इस ऑल्सो आफ फ्यूज बेंजिन रिंग सिस्टम जहां पर पर जो है वो एंगुलर फैशन में होंगी एंगुलर फैशन का मतलब एक एंगिल बनाते हो यानि दो रिंग तो एक साथ होंगी और एक रिंग जो होगी वो क्या होगी एक थोड़े से अलग तरीके से एंगल बनाते हुए जो है वहां पर एंगलर फैशन में एक दूसरे के है भी वो भी प्राप्त की जा सकती है अगर इसके structure और numbering की बात करें तो हम दो कुछ इस प्रकार सा structure हमें मिलता है चाहिए आप ऐसे लिखे दोनों जो है वो क्या है finance ring का ही लिखने का तरीका है आप numbering किसी भी ring system से शुरू कर सकते हैं इन दोनों से जो जाहरी वाली ring system होती है आप इधर से करिए यहां से करिए तो हमने यहां से किया इस वान टू थ्री फो ठीक है फाइव six seven eight जो fuse ring होती है बीच वाली उसको बार में करते हैं तो nine and ten उसे तरीके से यहां पर देखिए one two three four five six seven eight और यह बीच वाली आ गई तो nine and ten तो इसे तरीके से आप चाहें तो इधर से भी कर सकते हैं तो चीज़ होती और आप यहां से भी करते तब भी क्या होती सेम चीज़ होती इधर से करते हैं अगर आप one two three four इसको बोल देते five six seven eight यह हो जाती nine and ten यह हो जाता ठीक तो उसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है इसको हम चाहें तो simple इस तरीके से भी लिख सकते जहां पर यह जो कारबन हैं आपर आपको दस नंबर दिख रहे हैं it is 11 12 13 14 14 चौदा कारबन हैं आपर चौदा के चौदा कारबन जो है वह सबके पास एक-एक खाली पी ऑर्बिटल्स भी है जिन इन पी ऑर्बिटल्स के अंदर जो है एक-एक पाई इलेक्रॉन भी है यानि तोटल चौदा पाई यहां पर प्रेजेंट हैं यह चोदा पाई एलेक्रॉन जो है आपस में लोग्लाइस होते हैं और चौदा करते हैं जिसको उपाइप कर आ यहीं आप चाहें जैसा कि और इस परकार सकते internet की Finanthrin and Anthracin वह green oil of the coal tar fraction coal tar का हम लोग fraction करते हैं तो जो green oil fraction निकलता है उसमें उसमें Finanthrin and Anthracin दोनों पाए जाते हैं उसको हम लोगो कूल करना है जब आम उसे ठंडा करेंगे तो हमें Solid Crystals मास की रुप में मिलेगा इस मास में Finanthrin and Anthracin और इसके साथ कुछ एक दो चीज़ें और भी हो सकती है इस crystal में solid crystals या mass में फिर इसके आज हम लोग इसको इस solid crystals को naptha solvent के अंदर क्या करेंगे घुलेंगे तो जब आप इसको घुलेंगे तो जो फिनेंथरीन के crystals हैं वो solubile होते है नफ्थान में जबकि एंथरासीन वाले और या दूसरे जो और चीज़ें वो इसमें solubile नहीं होंगी इसके बाद यह जो हमें solution मिला इस solution of phenanthrine भी बोल सकते हैं इस solution को हमको evaporate करना यानि उड़ा देना है जब आप इसको वास्पी करेंगे इवोपरेशन करेंगे इसका तो आपको crude crystals प्राप्त होंगे जो crude crystals है वो किसी के प्राप्त होंगे phenanthrine के जो crystal मिले इसका re-kristalization करना है with the picrate in ethanol, ethanol के solution करना है picrate के साथ लेते हुए और इसका re-kristalization करना है जो आप re-kristalization करेंगे या आप इसको purification भी बोल सकते हैं इस process को और इसके द्वारा आपको pure phenanthrine के जो crystals हो प्राक्त होंगे तो ये coal-tar के किस प्रकार से प्राप्त कर सकतें वो तरीका है हम बार-बार कहे रहा है कि ज्यादातर aromatic compound जो हैं वो हमको coal-tar से प्राप्त हो जाते हैं जो दूसरा तरीका इसको प्राप्त करने का या इसकी synthesis का उसको हम कहते हो स्वीराइब यहां पर हमको सिफ क्या लेना है नप्थिलीन यहां पर लेना और यह लेक्शन को कराएंगे तो हम सिंपल इसको कैसे समझ सकते कि यह कार्बन के उपर यह जो हाइड्रोजन है यह बांड को यहां से ब्रेक करोगे तो यह कार्बन इतके पास जुड़ जाएगा इस ओ के पास क्या जाएगा यहां पर एक एसीड के इस कारबन पर इस कारबन को में जोड़ना है तो यह हो गया यहां पर हम इसको जोड़ दिया इससे C double bond O और इसके साथ क्या जाओ है CH2 है उसके साथ फिर से एक CS2 है और यहां पर क्या है COOH है ठीक तो यह क्या बना 4-keto-4-napthyle-butanoic acid अब यह 4-keto-4-napthyle-butanoic acid जो है इसको हम लोगों को reduction करना है तब हम यहाँ पर reduction करेंगे और यह जो आपके सामने C-double bond O group दिख रहा है इसको हम लोग reduction करेंगे तो ठीक है यहाँ पर हम लोग ले लेते हैं क्या लेंगे हम लोग यहाँ पर simply ले लें zinc ले लें, hg ले लें और scl की presence में इसको reaction करा है तो यहाँ पर क्या होगा reduction होगा reduction simple लिख सकते हैं आप लोग याद रखने के लिए अपने यहाँ पर C-double bond O जो group है यहाँ पर क्या हो जाएगा CH2 हो जाएगा तो कर लेते हैं यह हो गई हमारी naphthalene ring ठीक है और यह बना लिया ऐसे और इस carbon के ऊपर यहाँ पर अब क्या हो गया है it is CH2 पहले यहाँ पर क्या था C-double bond O था यहाँ पर दो hydrogen जोड़ गए यह CH2 एक और CH2 से जोड़ा हुआ है वह एक और CH2 से जोड़ा हुआ है और वहाँ पर क्या है C-double bond O है और O-H है यहाँ पर भी H है ठीक यह बिल्कुल वही चीज हो जाएगी जब हम लोग next step में यहाँ पर क्या डालेंगे H2SO4 डाल करके इसको गरम करेंगे तो यहाँ से पानी निकलेगा और रिंग का जो system है वो आपके सामने आ जाएगा तो ठीक है यहाँ पर हम लोग इसको ऐसे ले लेते हैं यहाँ पर क्या डालेंगे H2SO4 डालेंगे और इसको क्या करेंगे गरम करेंगे यहाँ से क्या निकलेगा H2SO बहा निकलेगा इस OH से यहाँ से H से है ठीक और जब यह बहा निकलेगा तो यहाँ पर ring system का formation हो जाएगा कर लिजे formation यह हो गई हमारी naphthalene ring और यह हम लोग बिल्कुल वैसे लिखने जैसे थी यह और इसके साथी साथ इस carbon पर अब हम लोग इसको बना सकते है कुछ ऐसा जैसा कि इसका structure हमें दिखना चाहिए तो यह हो गया हमारा क्या जुड़ा है यहाँ पर CH2 जुड़ा हुआ था इस CH2 से जो है क्या जुड़ा हुआ है एक और CH2 जुड़ा हुआ है उससे क्या जुड़ा हुआ है एक और CH2 जुड़ा हुआ है ठीक है और यह CH2 से जो यह carbon था यहाँ पर क्या है यहाँ पर carbon लिख लेते हैं double bond O है और यह carbon अब इस ring system से जुड़ गया तो यहाँ पर क्या हो रहा है 6 rings यह जो है hexacyclic ring यहाँ पर बन रही है क्योंकि यहाँ पर EOH और यहाँ से H जो है वो निकल गया now अब जो यह बना आपके सामने इसमें एक बार फिर से हम लोग इसका reduction कर देंगे ठीक है simply एक बार फिर से इसका reduction कर दीजे zinc और HG की presence में फिर से SEL डाल दीजे और यह जो C double bond O है इसको भी खतम कर दीजे ठीक तो खतम कर देते हैं यह बन गई हमारी naphthalene ring ठीक है जैसी थी और इसके साथी साथ यहाँ पर अब एक जो है पुरी तरीके से देखिए hydrated ring बन रही है यहाँ पर भी CH2 यहाँ पर भी CH2 यहाँ पर भी CH2 क्योंकि C double bond O की जग़ा पे आपने reduction कर दिया तो यहाँ पर क्या हो गया C double bond O हट गया और यहाँ पर CH2 हो गया तो कुछ इस प्रकार से दिंग आपको पराप्त हुई आप इसका नाम जो है चाहे लिख सकते हैं इस पोजीशन नमबर 1 2 and this is 3 and 4 दोने जग़ा पर हाइडोजन जोडा हुआ है इसको हम लिख सकते हैं वन तू आप त्री आप फोर वन तू त्री आप फोर टेट्रा हाइडो फिनेंथनी ठीक है इस त्री फोर टेट्रा हाइडो फिनेंथनी नाओ लास्ट स्टेप यहां से अगर हम लोग पहले और दूसरे से तीसरे और चौथे से अगर हम लोग यह निकालने क्या बोलते हैं हाइडोजन निकालने यानि कि दी हाइडो जिनेशन करना है यहाँ ठीक है यहां से हाइडोजन को क्या निकालना दो मुल हाइडोजन एक हाइडोजन यहां से क्या मिल जाएगी हमारी ठीक मिला लेते हैं यह हो गया हमारा वो रिंग सिस्टम जो पहले से दो रिंग सिस्टम थे और एक और हमारा बिंजीन रिंग यहाँ पर फॉर्म हो जाएगी यहाँ पर यहाँ पर डबल बॉंड यहाँ से हाडोजन निकाला यहाँ से हाडोजन निकाला तो यहाँ पर ड़या जाएगे जब hardogen निकालोगे तो bond shift होगा तो यहां double bond हमको क्या मिल गए हमारी finance फिननेंटरी ठीक फिननेंटरी निंग जो है वो हमको रप्त हो जाएगी ठीक टो च recurs यहां पे भी पी अटर यहां पर भी थाँ थिक तो यह फिनेंटरी निंग भी आपके साथ बन गई यह सरकार benz HAR v फिनेंटरी की कर सकते हैं ठीक सै क्मट फिर हैं यहां पर क्तिमाद के बहुत इंप्राटरिन पीमटर्न से होती है यह महतुर करने के सर्फेक्ट लिखी है यहां पर इसको नैट्रोजन के निकलने से और उसके जुड़ने की वजह से साइक्लाइजेशन होता है उसी को हम इस परकार की संतिस कहते हैं लेकिन हम यहां पर आप तो नाइट्रो बिंजल्री हाइट से और सोडियम फिनाइल एसेटेट आप ले सकते हो या सोडियम फिनाइल कारवक्सलिक एसिड भी आप ले सकते हैं कोई दिक्कत नहीं है इन्दपजनस ओफ एसेटिक एनागाइड यह रियक्शन यहां पर टेक फ्लेस होगी क्या होगा ध् इसकाबन और इसकाबन के बीच में क्या जाएगा इसकाबन के बीच में डबल बॉंड आजाएगा और यह पूरा पूरा यह जो रिंग को दिख सकते हैं तो लिक लिए इसको यहां पर पहले से ही उपलब्द थी और इस रिंग पे ढहर da देते हैं और इस काबन के साथ यहाँ पर C-H हमने लिख लिया क्योंकि यह CSI और यह डबल बॉन्ड किसके साथ बनाया है इस काबन के साथ तो यहाँ पर क्या है CS2 नहीं रहा क्योंकि यहाँ से काबन में से H2 निकल चुका है और यहाँ पर क्या नाम है ortho phenyl ortho nitro cinnamic acid now अब इसी का जो यह आपके सामने cinnamic acid का यह जो part दिख रहा है इसमें जो nitro group है इसका हम लोगों को क्या कर देना है reduction करना है इसका reduction करने के लिए हम लोग यहाँ पर ले सकते हैं zinc hg जैसा हम लोग उपर भी ले रहे थे simply zinc ले लिजिए hg ले लिजिए in the presence of hcl यहाँ पर reduction हम लोग कर देंगे और जब इसका reduction आप करोगे तो यह no2 जो है वो nh2 में बदल जाएगा ठीक है तो बदल देते हैं भाई कोई दिक्कत नहीं है यह अब क्या हो गया यहाँ पर nh2 आप चाहे गोल बना लेज़े चाहे बॉंड लीज़े कोई दिक्कत नहीं है यहाँ पर क्या है ch double bond c इस c से क्या जोड़ा हुआ है ring जुड़ी हुई है बेंजीन निंग उसको हमने जोड़ लिया यहाँ पर जैसी थी है और यहाँ पर और क्या है c o o h उसको भी भूलेंगे नहीं तो यह क्या बन गया और्थो फिनाइल और्थो अमीनो अमीनो ग्रूप लगा हुआ है और सब्सक्राइब और यह देरिवेटिव यहाँ पर त्य ग्रूप जोड़ देंगे यानि कि नाइट्रोजन आ जाएगा तो यह कैसे आएगा जब आप इसकी रियक्शन करने के लिए हम लोग ना नो टू या फिर जो है एच नो टू भी आप ले सकते हो इंदर प्रजिंस ऑफ एच टू एसो फोर ठीक है तो इसकी प्रजिंस में आ आप लोग क्या करींगे इस और जोटा बनता यहेजल्ट तो इसका हम कर लेते हैं यह हो गई हमारी बंजीshot लिग जैसी थी वैसे लिए यहां पर टू हो गया इसके साथ क्या है HSO4- के form में ये भी यहाँ पर present है ये plus form में है ये minus form में दोनों चीज़े यहाँ पर रहेंगी इसके साथ ही साथ जो भी कुछ जैसे था वैसे लिख दीजे CH double bond C, COOH इसको भी रहने देते हैं और यहाँ पर अब देखें क्या होगा कि यहाँ पर भी एक ring system था और यह जो benzene ring थी इसी पर जब हम लोग यहाँ पर इसी को हम कहते हैं साइकोर से जब यहाँ पर से आपके पास जो यह hydrogen है यह hydrogen भी लीफ ठीक है यहाँ से इस hydrogen को हमको निकालना है nitrogen को निकालना है जब आप इसमे H2SO4 डाल करके और copper की presence में reaction होती है यानि यह reaction करने के लिए हमको Cu जो है वो copper चाहिए होता है Cu की presence में जब Cu powder को आप डाल करके reaction करोगे तो क्या निकलेगा यहाँ से nitrogen निकलेगा यहाँ से H2SO4 निकलेगा यहाँ से ठीक और इसकी presence में इस परकार से कुछ हो रहा है तो यहाँ पे हो गया यह हमारी benjin ring बिल्कुल वैसी हम लोग बना लेते हैं पहले यह हो गया CH double bond C यहाँ पे COOH लगा हुआ था यह जो है एक हमारी दूसरी ring system के साथ जुड़ा था और यह क्या था यह ठीक अब यह carbon और यह carbon आपस में क्या हो जाएंगे जुड़ जाएंगे क्योंकि यहाँ से nitrogen यहाँ से nitrogen निकला तो यह carbon इस carbon से जुड़ गया हमने यहाँ पर इसको इसके साथ जोड़ दिया और क्या बने हमको cycle कितने carbon की यह देखिए एक, दो, तीन, चार, पांच है छह carbon की chain चाहिए थी और यहाँ पर double bond चाहिए था वो बन चुका है बस खाली अब यहाँ पर क्या है COOH group है इसको हम लोगों को यहाँ से क्या कर देना है हटा देना है और इसको हटाने के लिए हमको कुछ निकरना है इसमें फिर से एक बार क्या डालिए H2SO4 डालिए और इस reaction को गरम कीजे जब आप इसको गरम करेंगे तो यहाँ से क्या निकलेगा carbon dioxide CO2 जो है यहाँ से निकल जाएगा और यहाँ H बचेगा तो यहाँ से CO2 निकल गए यह H इस carbon के पास से जाएगा तो CH यहाँ CH यहाँ Double Bond और यह हमको क्या मिल जाएगी हमारी Finanthry यह Finanthry नितु है और क्या है यह बन गई Finanthry यह हो गया यहाँ पर देखे यह ring system हो गया यहाँ पर यह से साथ जुड़ी गया था और यह दोनों आपस में जुड़े थे यहाँ Double Bond था यहाँ पर CS CS Double Bond और कुछ नहीं किनना हमको यहाँ से सिफ काबन अक्साइड निकाल देना है और हमारी reaction जो है वो complete हो जाएगी और हमको क्या मिल जाएगा Finanthry ठीक है तो यह बन गई यह है हमारी कौन सी synthesis है इसको हम कहते है इसके दोरा भी हम लोग Finanthry को जो है बना सकते है तो यह थी synthesis अब देखते हैं इनकी chemical reactions के बारे में बात करेंगे synthesis समझ में आ गई होगी आपको अब हम लोग इसके chemical synthesis के बारे में बात करेंगे अगर आप इसका नाम लिखना चाएं तो भी कि लिख सकते हैं नाम जो है यहाँ पर यह तो यह तो इसका salt है डाइजोट salt है और इसका जो नाम है यह देखिए क्या है यह 9 और 10 इसको हम लोग 9 माल लेते हैं इस 9 यह 9 & 10 इसको बोल देते है तो 9 फिनैंथ्रीन पोजिशन पर या फिनेंट्री नाइन कार्बोक्सली केसिड आप गोच सकते हैं या पर नौवे नंबर पर कार्बोक्सली केसिड गुर्प जो है वो लगा हुआ है तो अब देखते हैं इसकी रियक्षिंज लाइक एंत्रासीन जो हमारी फिनेंट्रीन है वो भी लेस अरोमेटिक होती है देन दे बेंजीन और इसमें जो है हमको एक दो तीन चार और पांच जो है रजोनेटिंग स्ट्चर्चर्स जो है वो पाया जाता है और इसमें भी जो पोजीशन नंबर 9 एंट 10 आपको दिखाई करेंगे तो कहांच करेंगे नौवे नंबर का जो हमारा काबन है वहां से हाट डोजन निकालनी है हमको और अगर एडिशन करेंगे तो दोनों जगह से हम लोग को क्या करना है डबल बाउन हटा करके वहां पर एडिशन करते हैं नौवे और दस्वे नंबर पे तो नौवा दस्वा नंबर जो है वो लगातार आप देखे एक डिंग सिस्टम दो तीन चार और पाँच यह पाँचों रेजोनेंस में जहां पर आप देख रहा हो कि किवल डबल बाउन की जो पूजिशन है वह हमको चेंज करनी है और हमको तो नौवा दस्वा नंबर जो है वो उस कार्बन पर देखे एक दो तीन और चार इस्ट्रक्चर में डबल बाउन दिख रहे है यानि नौवे और दस्वे नंबर का जो कार्बन यानि C9 और C10 जो है उसकी जो बाउन लेंट है वो इस एराउंड 1.37 अंगिस्टम और यह छ प्रेजेंट है इसकी वज़ा से क्या होता है कि जादा तर रियक्शन इनी जगाओं पर होती है यह हमको याद रखना होगा चलिए आगे बढ़ते हैं और जो मेकनिजम है यहाँ पे हम सब्सूशन मेकनिजम वह बिल्कुल वैसी होती है जैसे एलक्टोफिक सब्सूशन में तो क्या होता है कि यहाँ पर हमको सब्सूशन प्रोड़क्ट मिलता है लेकिन वाया एडिशन प्रोड़क्ट अगर हम लोग लोग टंप्रेचर पर करेंगे तो हमको सीधे सब्सूशन प्रोड़क्ट मिलेगा अगर आप नॉर्मल रोल रूम टंप्रेचर पर करते हैं तो पहले क्या मिलेगा एडिशन प्रोडक्ट यहां पर यह जो सी डबल बॉन आपके सामने दिखाई दे रहे हैं डबल बॉन जो दिखाई दे रहे हैं यह ब्रेक हो जाएंगे और दोनों कार्बन के ओपर एक एक क्लोरीन जो है जाकर के जुड़ जाएगी तो यहां पर सील पर एक हैं तो यह क्या हो गया एडिशन प्रोडक्ट है यह लो थम्प्रेचर भी होता है व्र रूम टमक्रेचर पे करेंगे तब्र होगा ठीक और इसको क्या कहेंगे deepest डाइठी लॉड हाइड्रो तो नहँं जंगा फिर यह बंता है जब पर शेत यह बनता है याद रखेगा हाई तो सीधे यह बनेगा यानि सब्सक्रिशन बनेगा लेकिन लो टमप्रेचर पर करोगे तो पहले अडिशन बनेगा अब इस लो टमप्रेचर वाले पर से यहां से जिस भी क्लोरीन को आप रख रहे हैं अगर माली जे नाइन पोजिशन पर क्य यह पर क्या जाएगा डबल वॉन यहां पर क्या रह जाएगा क्लोरीन यहां पर हरो टमप्रेचर पर करने के बाद देशन बहारे उसको आप गरम कर दोगे वहां से क्या नेकल जागा एक हो यह निकलेगा और हमको 9 position पे hello group जो है वो बिल जाएगा दूसरी जो reaction है अब ये अच्छा ये कैसे हो रहा है ये बिलकुल electroflix substitution reaction की तरीके से होगी जब भी आप substitution reaction देख रहे हैं तो आगे बढ़ते हैं दूसरी जो reaction है important वो है फिडल क्राफ्ट एसाइलेशन ये भी electroflix substitution reaction की तरीके से होती है जीरो डिग्री सेल्सियस पे जब आप ALCL 3 की परजेंस में एसेटाइल क्लोराइड को फिनेंथीन पर यहां से देखिए यह जो cl है यह cl इस एच को अपने साथ ले करके चला जाता है ठिक और क्या करेगा अपने साथ लेकर चला जाएगा और co cst group जो है वो इस काबन पर क्या करेंगा हम पो जोड़ देना है तो यहां पर double bond जो है वो हटे का नहीं जैसा कि हम लोगों ने पहले दे रखका है यहां पर क्या जाएगा co cs3 इसका नाम क्या बनेगा नाइन एसेटाइल फिनेंथरी नौवे नंबर पर यह भी रेक्शन हो जाएगी बहुत है तो यहां पर भी आप जानते हो कि हाइड्रोजन होता है नौवे न नाइन नोटू ग्रूप के साथ अच्छा यहां से देखें यह चीज़म चुड़ गया यहां पर सेल वी बन रहा है याद रखेगा और यहां पर जब आप एक्शन करोगे तो यहां पर इस हैड्रोजन को डिप्लेस कर देगा और क्या निकल जाएगा एच्टू यहां से न सोडियम के द्वारा होगा बस रिंग सिस्टम यहां पर फिनेंट्रीन का वहां पर बिंजीन का था आगे बढ़ते हैं और रिड़क्शन रियक्शन होती है जब आप सोडियम को ले करके इंदा प्रजेंस ओफ इधिन और रियक्शन कराते हो और फिनेंट्रीन पर तो यहां पे नौवे और दस्वे नंबर पे दोनों नंबर पे एक हाइडोजन है एक हाइडोजन दोनों जगा और जुड़ जाएगी तो हो जाएगा यहाँ पर दो हाइडोजन हो जाएगे एक पहले का था एक हाइडोजन और जुड़ गया एक हाइडोजन और जुड़ गया मतलब ड dihydrofinanthrin हो जाएगा अगली जो important reactions है वो है oxidation reactions यहाँ पर finanthrin जो है हमने इसको इस प्रकार से इसी तरीके से मिसले लिख रहा है क्योंकि हमको 9 और 10 पर ही देखना है तो हम यहाँ के bonds फिर जाद देखा नहीं दे रहे तो 9 तस्वे नंबर पर फिर से यहाँ पर reaction होगी oxidation भी होती है अगर आप na2 cr2 o7 की presence में इस reaction को कराते हो तो 9 और 10 नंबर पर double bond o जो है जानी दोनों जगहों पर एक एक oxygen जो है वो आता है hydrogen को replace करके तो इसके साथ ही साथ इसका नाम जो नहींगा वो क्याएगा 9 और 10 दोनों नंबर पर जुड़ गया 9 10 फिनेंसरीं क्यून जो है वो आपके साम या फिनेंसरीं क्यून जो है वो इसकी जो सेंसिस से वो आफ इस पर कार सकते हैं दूसरा अगर हम लोग H2O2 और जो है estic acid के presence means reaction को करें तो क्या होता है कि दोनों नंबर पर यानि 9 और 10 पर COOH ग्रूप और यहां पर भी COOH जुड़ जाता है जिसके साथी साथ यह जो आपका जो bond system में वो रहेगा उसमें कोई रिक्कत नहीं आएगी इसको यहीं पर यह बना रहेगा बस यहीं प अगर oxidation करने in the presence of oxygen तब भी COOH ग्रूप जो है दोनों जगों पर हो जाता है तो भी आपको diphenic acid मिल सकता है दूसरी चीज़ अगर हम लोग oxygen in the presence of H2O2 अगर इस reaction को करें तो यह जो bond था double bond यह प्रे क्या हो जाएगा यहां से break हो जाएगा यह जो carbon के बीच का bond है यह break हो जाए और इन काबन पर क्या जाएगा C11O और H इस पर भी और C11O H इस पर भी आ जाएगा यानि कि CHO CHO ग्रूप आ जाएगा इसको हम diphenyl aldehyde जो है वो कहते हैं और यह oxidation जब हम करते हैं oxygen के presence में H2O2 के साथ तब हमें diphenyl aldehyde जो है वो प्राप्त होता है आप इसको CHO CHO भी simply लि नहीं होता क्योंकि यह carcinogenic property शो करता है और carcinogenic property शो करने की वज़े से इसका बहुत ज्यादा pharmacological या medicinal use हम नहीं कर सकते तो कुछ और uses जो है जैसे कि finanthrine जो है वो pesticides और dye बनाने के बहुत काम आता है यानि agriculture field में और different color की dyes को बनाने के काम जो है finanthrine आती है यह इसका जो production है हम लोग जब इससे कुछ derivatives use करते हैं और उसके derivative बनाते हैं तो कुछ drugs में और regins बनाने के काम जो है वो आती है लेकिन सीधे हम लोग इसका प्रयोग as a drug नहीं कर सकते हैं अगली बात जो है यह stabilizer के तरीके से use होता है in the production of high efficacy and low toxicity pesticides जोगी आप agriculture में use करते हैं और smoke less powder explosive यानि कि जो आप explosives बनाना चाहते हैं कुछ explosive मतलब की हो गया bum bum टाइप के चीज़ें जिससे धवाकिया आप कर सकते हैं वो powder वाले जो होते हैं लेकिन इसमें smoke less हो यानि smoke नहीं होता जिससे कि कुछ artist बाजी वगेरा करने के लिए इनका प्रयोग किया जा सकते हैं इस प्रकार की चीजे बनाने के काम जो है यह फिनेंसिन की नोन मना ली जो और उसका प्रयोग किया जाता है नायंटन का लिके केजिश्ट धान अब हम लोग ने उपर पर देखा उस सी ओ ग्रूर्प दोनों जो बेंजिन निंड प्र फर नुबर पर वहां इस डेरिवेटी का प्रियोग क्या जाता है for the polyester और alkyl resins बनाने के काम आता है पर hydrofinanthrine acid जो है वो यूज करते हैं पर hydro मतलब सभी carbon के उपर एक एक hydrogen जोड़ दीचे सभी double bonds अटा दीचे उसको हम क्या कहेंगे पर hydrofinanthrine यानि कि nickel और hydrogen के presence में जब phenanthrine की direction करते हैं एक यह भी हो सकती है सभी carbon के उपर एक hydrogen जोड़ जाएंगे जैसे कि anthracine के case में आपने देखा था पिछले वीडियो में तो यह jet fuels के जो प्रोड़क्शन है यानि jet जो होता है उनकी जो fuels होती है उनको बनाने के काम आता है पर hydrofinanthrine जो है हमारा plant एक Chinese plant है जो की चाइनीज मेडिसन सिस्टम में यूज का जाता है एंटी इंटी इंफ्लामेटरी एक्टिविटी डियोटिक एक्टिविटी और टीट्मेंट ऑफ ओडीमा उसके जो constituents हैं उसमें जो है वो पाई जाती है और इमा क्या होता है जहां पर सूजन हो जल भर जाया आपके किसी पार्क में जहां उसकी वज़े से सूजन हो जाते है उनके treatment में काम आता है इसे तरीके की पाई जाती है तो उसके synthesis करने के लिए यानि इन सब की हमको synthesis करनी हो morfine की caffeine की dimethyl morfine की तो हम लोग जो है finanthrine का प्रयोग जो है वो कर सकते हैं मैंने पहले कहा कि due to the carcinogenic properties हम इसको सीधे बहुत जादा medicinal use तो नहीं है तेकि इसका प्रयोग दूसरे तरीकों से कर सकते हैं जो प्रयोग मैंने आपको अभी बता हैं तो यह था आज का माई topic के और भी subjects हैं उनके उपर भी हम लोग कोशिश करेंगे कि ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो आपको प्रवाइड करा दें और जो important topics हैं और भी other topics हैं from the chemistry of the from the so takes या फे कोई biological sciences के जैसे बाइ chemistry के topics हैं उनको भी हम लोग लेकर के आएंगे ठीक इसी तरीके से तो जो आपका इस वीडियो का PDF है उसका लिंक आपको description मिल जाएगा आप वहां से इसको निकाल सकते हैं या download कर सकते हैं वीडियो को देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवा कर दो